बिसमिल्ला रख्मान रहीम असलाम लेकुम आज मैं बात करूंगा बहुत इजी और बड़ा जो बेसिक टॉपिक है जब हम बैलोजी पढ़ते हैं तो उसमें जो सबसे इक्पॉर्टन टॉपिक है हम कुछ फीचर्स की बनियात के उपर इंटिफाय करते हैं यह बड़ा बेसिक कंसेप्ट है और जब भी हम बायोलोजी को पढ़ते हैं यह अगर आप बायोलोजी को पढ़ते हैं तो अगें इट इस सटी आफ लाइफ बायो मीन लाइफ और लॉजी मीन स्टडी तो हम लाइफ में और आपकंच के ओपर हम हम इंटिफाय करते हैं कि यह लिविंग और यह नौन लिविंग और द्यूर्ग उबgas rip जिसकाम कि जानदार तेंजिता हैं सबसे MP्ट धेरि playercrazy series हैं ते सबसे हैं अब कुछ और द्रॉन और वेदिन और और इस यूनिए उर्ग तर बहुत रफ्दिए और यह बाइव स्टी और हुआ जुर्फ आपके जिनेटिक लेवल भी है जुँ है आपके एकोसिस्टम लेवल में होती है तेख और व्यूमिस्टेस बार्थ और देखते हैं और और सिर्सका बाइवर्ण के लिए उसका बहुत बंटरोल वाज दीके बालने के बार्ठ बात करते हैं तो पहला है लिविंग तीह और उसमें ने बता दिया यूणिसेल्योर और सब्सक्राइब करें अगर आप क्रॉस उनके अंदर करें तो कई दफ ऐसा होता है कि वो फोटायल उस्पिंग नहीं होते बट सिल आपने जब इस वक्राइब करें वह उसके अर्गनिसम्स के अर उसके मताबिक और में यह और स्टेप अधिक्शन वन सेख्शन प्रड़ेश्य के प्लांट्ट है उनके अंदर सेख्शेट्ड ने इस अफ़्य प्रड़ेशन हो जूर्ट इस भील डिल फिचर एक रिविश्ट मेर्ट व्रीप सेट्षट प्रेश्ट आरी पॉर्ण लिविश्ट इस थी कोडर और गजनेटिक और जनेतिक और रहुं के औरुट निवर्स एक कोर और गनेट, आस्ट पर किन चार नीक्लियोड बीजान नेगेक हम आ रहने की बात करें तो यह यहीं बनाती है और यह चार जो है आपका बेसी कोड है जो हम हमारा कोड है जरेटी और वह बनाती है तो दीज कंबिनेशन आफ इस फोर बेसे डेवेलब देवयलब दिस थी लैटर कोड जरेटी निवर्शल और तमाम जानदोरों के अंदर उनिवर्सल कोड है और एक जीजा वूनि फोर्मटी है करती है वो जरतिकोड जो कि निवर्सल है तमाम और मिसमें प्लाट्स में आनिव or crisis of living organisms then living organisms can move they have movement say they can they have displacement plants you have we move karthi jagas at the movie party but you we can see if we sow a seed the whole plant osmosinic large germinate who are it increased in height it increased in size ticket so yes there is a kind of and then animals okay so many animals they move from one place to another birds can even fly ticket marine animals can swim long distances birds can travel thousands of kilometers and they do migration so and so forth so you have another attack again property you have movement key jvmr pass environment kevalis here living organisms can grow and develop growth which is a modern disease living organisms which grow can grow okay just short organisms are unicellular organisms they increase in size for example if we talk about the big organisms to grow development सब्सक्राइब करें तो देखें बहुत से जो इंसेक्स हैं उनकी डिफरेंट फॉर्म्स हैं और उसके बाद आपको नजर आता है फर्दर जो उसका डेल्ट है वो बिल्कुल डिफरेंट फॉर्म पे हैं अब बटरफ्लाइब की बात करें मेरा I have done research on butterflies so you see there is egg and then there is a larva and then people and then the whole butterfly emerges out of it so in effect जो लार्वा है उसका कटल पिलर है जब अंडर से निकलता तो वह सुन्डी होती है और फिर वह सुन्डी जो है वो अपने आपको दुबारा खॉल में लेती है और फिर वह एक अब बटरफ्लाइब की सुरत में निकलाती है तो यह ग्रोफ जो हम नजर आती है यह डिवल्पेंट की स्टेजीज जैने एट इस डिवल्पीं हर स्टेज पर इफरेंट है और फाइनली जब अधाल्ट है तो वह बिल्कुल डिवैलप हो के डिवेलप हो के डिवेंट है औ सब्सक्राइब करते हैं मैं अब इस नबड़ेंट उसमें दो और यह कंपोनेंट से एक एनबलिजम है और एक कताबलीजम यानि एक है building up of the energy or the food molecules of the food and second is the breakdown of the animals can the plants can the plants photosynthesis for store करते है food की formation होती है और animals उस food को जब लेते हैं so they do catabolism and they break down that food and they get the energy which is stored in the food so you don't know again very very important phenomena's and living things maintain a stable internal environment homeostasis very again important feature of of the living organisms okay they have this balance with the environment with with outside world so just maybe organisms and they maintain their internal environment I'm not temperature maintain car team of no chemical composition maintain company so homeostasis is again a very important phenomena living organisms they maintain their internal environment they maintain their internal systems with reference to the environment jubi reference other environment may have some thunder those of you have a doctor yeah stabilize stabilize card team or other war call head-to-be-stabilize card other warm head-to-be-stabilize card so basically homeostasis is is just my control card the environment you have internal us go balance card games comment in the office say a free job feature you bought care taken as a group of group you bought it yeah so living organisms the change over time they do and they evolve so not a single single organism can be involved but as a group of about current group of different reasons for taking yes over thousands of years over many years thousands of years they do evolve so this evolution is not normally seen in couple of generation it is always seen over thousand of year so we can see the evolution and we can see how they evolve again and they adopt or attain certain different exercises which differentiate them from their own kind after thousands of years so of living organisms which are very important is different books living organisms they take material then they excrete out the material as well or they have a stimulus response to the environment yes or if there is a stimulus the organisms will respond to it plants you have a light kid of response cutting plants you have water get a free spawn cutting he cannot see that I'll say animals here will be again depending on the temperature depending on the climate depending on the weather they move towards the sunlight for warming their body up chicken and then they won't move away if there is excessive light so depending on the environmental conditions so here we are how my classics will take a stimulus or response to the environment to start both organisms other module that are why you have there viral these are the couple of for jimani main crisis have data yeah living organisms are composed of cells living organisms have a genetic code living organisms can grow and development uh do dwell have development living organisms can have metabolism living organisms uh take up they maintain their internal environment chicken they maintain their internal environment and they use and obtain energy from the environment so these are the major classics of practices of living organisms thank you very much much